नमस्कार, मैं doctor Navdeep Singh Bains, associate professor, botany department, Dungar PG college, Bikaner. आज इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन की जो मैकेनिज्म है उसके बारे में मैं आपसे चर्चा करूँगा। इससे पहले वाले प्रेजेंटेशन में हमने ये देखा था कि कैसे रूट नोड्यूल्स फॉर्मेशन होता है और कैसे उसके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए बैक्टीरिया उसमें एंटर होता है। राइजोबियम लेग्यूमिनोसेरम के बारे में मैंने आपको बताया था और उसमें लेग हीमोग्लोबिन और नोडुलिन का जो कार्य है और नाइट्रोजनेज किस तरह से इसमें नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करता है और उसमें लेग हीमोग्लोबिन का क्या रोल है, वो इस प्रेजेंटेशन में मैं आपको बताना चाहूँगा।
ये देखिए पिछले प्रेजेंटेशन में मैंने आपको बताया था ये रूट नोड्यूल्स हैं।
लेग्यूमिनस प्लांट्स के अंदर हैं, नॉन लेग्यूमिनस में भी होती हैं और इनमें राइजोबिया बैक्टीरिया प्रेजेंट होते हैं। ये राइजोबिया बैक्टीरिया जो है नाइट्रोजन गैस जो मॉलिक्यूलर फॉर्म में होती है, इनका राइजोबिया बैक्टीरिया का जो नाइट्रोजनेस एंजाइम है वो इससे अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करता है और इस अमोनिया से फिर बाद में इन पौधों के अंदर amino acids, steroids, nucleotides, vitamins, flavones, hormones वगैरह इसके अंदर बनते हैं और इसके बाद में इनके डेथ एंड डिके से या रेस्पिरेशन में जो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, ऑर्गेनिक एसिड्स बनते हैं, उससे भी ये अमोनिया रिलीज होती है। तो ये नाइट्रोजनस एंजाइम ये बैक्टीरिया में किस प्रकार कार्य करता है, ये मैं अब आपको इसकी क्रियाविधि के बारे में बताऊं। ये देखिए, इसमें एक्चुअल में जो ये बायोलॉजिकल नाइट्रोजन फिक्सेशन है, इसमें एक मॉलिक्यूल जो है नाइट्रोजन गैस का एक अणु जो है ये 16 मॉलिक्यूल एटीपी के काम में लेता है और इससे ये दो मॉलिक्यूल या दो अणु इसके अमोनिया के निर्मित होते हैं इसमें, इस नाइट्रोजनस एंजाइम के द्वारा। और ये क्रिया एक्सक्लूसिवली प्रोकैरियोट्स में होती है क्योंकि प्रोकैरियोट्स में ही नाइट्रोजनस एंजाइम पाया जाता है, जबकि हायर प्लांट्स में या लेग्यूम लेग्यूमिनेसी में या दूसरे प्लांट्स के अंदर ये नाइट्रोजनस एंजाइम नहीं पाया जाता। ये काम सिर्फ प्रोकैरियोटिक सेल्स के द्वारा ही पॉसिबल है, जो कि लेग्यूमिनस प्लांट्स के अंदर बैक्टीरिया के द्वारा किया जाता है, राइजोबियम लेग्यूमिनोसेरम या जिसे हम पहले बेसिलस रेडिसिकोला कहते थे, उसके द्वारा यह संपन्न होता है।
अब एक्चुअल में ये देखा जाए कि नाइट्रोजनस एंजाइम की संरचना कैसे होती है। एक्चुअल में क्या देखिए कि ये जो एंजाइम है, इस एंजाइम की उपस्थिति में ही नाइट्रोजन का अमोनिया में रिडक्शन होता है और इसके लिए जो एनर्जी है वो NADPH2 और ATP के द्वारा मिलती है। अब इस नाइट्रोजन नाइट्रोजनस एंजाइम जो है इसके अंदर दो प्रोटीन कंपोनेंट्स होते हैं इसके। एक कंपोनेंट फर्स्ट है, ये देखिए ये वाला जो कंपोनेंट है ये एक बड़ा कंपोनेंट है, इसके अंदर मोलिब्डेनम और आयरन, ये दो इसके अंदर इसके कंपोनेंट्स होते हैं, इसलिए इसको मोलिब्डोफेरिडॉक्सिन भी कहते हैं। मोलिब्डोफेरिडॉक्सिन ये प्रोटीन कहलाता है मोलिब्डोफेरिडॉक्सिन, क्योंकि इसमें ये मोलिब्डेनम है और ये आयरन प्रोटीन का पार्ट इसके अंदर जुड़ा हुआ है। और ये काफी, ये चारों जो सब यूनिट्स हैं इसकी, चार सब यूनिट दिखाई दे रही हैं इसमें, ये इनका टोटल सबका कुल मिलाकर के बाहर जो है करीबन दो लाख अट्ठारह हजार डाल्टन्स होता है। और यही जो है ये इसी को नाइट्रोजनेज बोलते हैं और यही मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को बंधित करता है या जोड़ता है। और जो कि इसका जो सेकंड कंपोनेंट है, ये सेकंड कंपोनेंट जो है इसको एजोफेरेडॉक्सिन या नाइट्रोजन रिडक्टेज इसको बोलते हैं। और ये सिर्फ प्रोटीन, आयरन प्रोटीन का बना होता है, सिर्फ Fe का बना होता है, आयरन प्रोटीन का। इसकी भी दो सब यूनिट्स हैं ये, और इनका जो मॉलिक्यूलर वेट है ये करीबन छियासठ हजार आठ सौ डाल्टन होता है। और इसे नाइट्रोजनस रिडक्टेज भी कहते हैं क्योंकि ये नाइट्रोजन के रिडक्शन में हेल्पफुल होता है, उसमें मदद करता है। और ये इसके अंदर इसी ये जो आयरन प्रोटीन का जो कंपोनेंट है इसमें एटीपी बाइंडिंग साइट्स होती हैं इसमें, मतलब एटीपी इसी के साथ जुड़ती है आकर के, जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में जो ऊर्जा चाहिए होती है वो इसके द्वारा ही मिलती है। और ये दोनों घटक जो हैं, ये दोनों घटक मिल करके ये एक जो है नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। ये अकार्बनिक सल्फाइड से में जुड़कर जुड़ते हैं हमेशा, मतलब इनऑर्गेनिक सल्फाइड्स जो हैं उनकी प्रेजेंस के अंदर ये घटक जुड़ जाते हैं और ये पूरा एक नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स का निर्माण होता है। अब ये नाइट्रोजनस जो एंजाइम है ये एक्चुअल में ऑक्सीजन के प्रति बहुत सेंसिटिव होता है। मैंने जैसे आपको पिछले प्रेजेंटेशन में भी बताया था कि अगर थोड़ी सी भी ऑक्सीजन अगर इसको कहीं मिल जाती है तो उससे ये नाइट्रोजनस एंजाइम इनएक्टिव हो जाता है या निष्क्रिय हो जाता है। उस इसी को बचाने के लिए लेग्यूमिनस प्लांट्स की जो रूट नोड्यूल्स हैं उसके अंदर जो राइजोबियम बैक्टीरिया है वो लेग हीमोग्लोबिन निर्माण करता है। लेग हीमोग्लोबिन इस ऑक्सीजन से क्रिया करके इसको नाइट्रोजन को वो ऑक्सीजन नहीं जाने दे, देता, उससे सुरक्षा प्रदान करता है। अब ये तो चलो हमने बात की है लेग हीमोग्लोबिन उसकी नोड्यूल के बैक्टीरिया की, लेकिन जो बैक्टीरिया या जो क्लोरोफाइसी के मेंबर्स जो हैं सॉइल के अंदर पाए जाते हैं, फ्री लिविंग बैक्टीरिया जो है, उनमें भी तो नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है। उनमें इस नाइट्रोजनेस एंजाइम को कौन रोकता है, नाइट्रोजनेस एंजाइम को ऑक्सीजन की क्रिया से कौन बचाता है? तो उसमें जनरली क्या होता है, नील हरित शैवालों के अंदर म्यूसिलेज पाया जाता है, तो वो म्यूसिलेज उस ऑक्सीजन को अंदर जाने से रोकता है। इसी तरह से वहां के जो सॉइल बैक्टीरिया है उसके अंदर ग्लाइकोप्रोटीन जो है, उनका ग्लाइकोप्रोटीन एनारोबिक कंडीशंस डेवलप कर देता है, मतलब वहां पे वो ऑक्सीजन को वहां तक नहीं पहुंचने देता नाइट्रोजनेस एंजाइम तक। और लेग इसमें नोड्यूल्स के अंदर लेग हीमोग्लोबिन होता ही है जो कि इसको सुरक्षा प्रदान करता है। तो ये एक नाइट्रोजनेस एंजाइम की स्ट्रक्चर है, बहुत सिंपल स्ट्रक्चर है, लेकिन इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है इसका कि इसके अंदर ये मोलिब्डोफेरोडॉक्सिन प्रोटीन है और इसमें ये एजोफेरोडॉक्सिन या नाइट्रोजन रिडक्टेस आयरन का जो पार्ट है ये जुड़ करके इसमें नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स बना रहा है। कैसे ये काम करता है देखिए इसके अंदर। अब इसकी मैकेनिज्म क्या है कि ये जो सहजीवी नाइट्रोजन फिक्सेशन की प्रक्रिया जो है बिल्कुल वैसी ही है जैसी फ्री लिविंग बैक्टीरिया की होती है। जैसे फ्री लिविंग सॉइल के अंदर जो बैक्टीरिया या साइनोफाइसिक मेंबर है उनमें भी इसी तरह से नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है जैसा कि सिम्बायोटिक बैक्टीरिया के अंदर होता है। तो पहले स्टेप के अंदर ये तीन स्टेप होते हैं इसके अंदर मुख्य रूप से। तो पहले स्टेप में तो क्या होता है कि ये जो आयरन प्रोटीन है ये फेरिडॉक्सिन जो क्रेब साइकिल वगैरह के अंदर जो मौजूद होते हैं फेरिडॉक्सिन या दूसरी जो रिड्यूसिंग पावर्स हैं उनके द्वारा प्रदान किए गए इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन से ये अपचयित हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है। तो ये जो प्रोटीन घटक है ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में था पहले, और जैसे इसने इलेक्ट्रॉन लिए, इलेक्ट्रॉन कहां से आए, फेरेडॉक्सिन या जो भी रिड्यूसिंग पावर्स हैं उनसे ये इलेक्ट्रॉन्स और हाइड्रोजन मिलते हैं, जिससे ये आयरन प्रोटीन जो है रिड्यूस फॉर्म के अंदर आ जाता है। अब दूसरे चरण में क्या होता है, दूसरे चरण में ये जो रिड्यूस्ड आयरन प्रोटीन है ये नाइट्रोजनेज एंजाइम के जो बड़े जो कंपोनेंट थे जो मैंने बताया था आपको मोलिब्डो मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन जो था, मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन के साथ जुड़ करके नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स बनाता है और इस प्रक्रिया में मैग्नीशियम आयन जो है बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, वो ये इनको एक्टिवेट करता है और एटीपी से इस कार्य के लिए ऊर्जा मिलती है। तो देखिए ये मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन प्रोटीन जो है ये ऑक्सीडाइज था, इसने इस आयरन प्रोटीन से रिएक्शन की जो रिड्यूस फॉर्म में था। अब इसके, इससे ये इसमें क्या बना, ये ये कॉम्प्लेक्स बन गया इसमें नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन और ये आयरन प्रोटीन मिलकर के एक ये नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। और ये जो कॉम्प्लेक्स है, अब इसमें क्या होगा कि जो मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन प्रोटीन जो था, ये प्रोटीन अब रिड्यूस हो जाता है और ये आयरन प्रोटीन वापस ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ जाता है, जो कि वापस दूसरी, वापस उसको कॉम्प्लेक्स बनाने के अंदर काम में आएगा दोबारा। तो ये इसके अंदर ऑक्सीडेशन रिडक्शन की जो क्रियाएं इसके अंदर चलती रहती हैं। लेकिन इस ऑक्सीडेशन रिडक्शन, जैसे कि हमें पता है कि रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन को कहा जाता है और एडिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन रिडक्शन को कहा जाता है। तो ये ऑक्सीडेशन के लिए जो इलेक्ट्रॉन है ये कौन प्रोवाइड करता है? जैसे मैंने पहले भी बताया था आपको, ये फेरेडॉक्सिन या क्रेब्स साइकिल के अंदर जो कंपाउंड्स हैं, जो रिड्यूसिंग कंपाउंड्स हैं, रिड्यूसिंग पावर्स हैं, उनके द्वारा ये इलेक्ट्रॉन्स प्रोवाइड किए जाते हैं।
होता देखिए।
तीसरे चरण में ये जो रिड्यूस हुआ था मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन प्रोटीन जो रिड्यूस फॉर्म में था, अब ये क्या करेगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स नाइट्रोजन मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को दे देगा, जिससे ये अब नाइट्रोजन का क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन का रिडक्शन हो जाएगा। अब रिडक्शन होते ही ये, अब ये हाइड्रोजन से क्रिया करके और अमोनिया का निर्माण कर देंगे और इसके बाद में ये मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन प्रोटीन जो है ये वापस ऑक्सीकृत अवस्था में आ जाता है, ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ जाता है और दोबारा ये नेक्स्ट दोबारा साइकिल चलाने के लिए उपलब्ध हो जाता है, दोबारा नाइट्रोजन से क्रिया करने के लिए उपलब्ध हो जाता है। तो ये इस तरह से अमोनिया का निर्माण होता है। अब ये इसमें देखो कैसे तीन चरण थे पहले कि नाइट्रोजन सबसे पहले हाइड्रोजन से क्रिया करके एन टू एच टू या जिसे हम कहते हैं डाइमाइड बनाती है। उसके बाद में ये डाइमाइड में फिर दो हाइड्रोजन मॉलिक्यूल आते हैं, इसके अंदर जुड़ते हैं और ये हाइड्रोजन बनाती है। हाइड्रोजन गैस जो है इसके बाद में हाइड्रोजन से और इसका अपचयन होने के बाद में अमोनिया का निर्माण होता है। तो तीन चरणों के अंदर ये नाइट्रोजन फिक्सेशन की क्रिया उसको और आपको देखो इसमें दिखाता हूँ ये किस तरह से है। ये देखिए नाइट्रोजनस कॉम्प्लेक्स है ये। अब इसमें सबसे पहले क्या है, ये फेरेडॉक्सिन जो है, रिड्यूस फेरेडॉक्सिन जो था ये ऑक्सीडाइज होगा। ऑक्सीडाइज होने का मतलब क्या हुआ कि इसके अंदर इससे इलेक्ट्रॉन और हाइड्रोजन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन इसमें से निकलेंगे। ये इलेक्ट्रॉन फेरेडॉक्सिन ग्रहण कर लेता है जो ऑक्सीडाइज स्टेट में है, आयरन प्रोटीन जो मैंने बताया था आपको, और ये आयरन प्रोटीन लेकर के ये जो आयरन प्रोटीन है ये अब रिड्यूस हो जाएगा। और मैंने आपको बताया था कि ये आयरन प्रोटीन ही है जो कि एटीपी से बाइंड होता है, क्योंकि इसमें एटीपी बाइंडिंग साइट्स होते हैं, तो 16 एटीपी इस, इसमें जुड़ेंगे और इसको एनर्जी प्रोवाइड करेंगे ताकि ये रिड्यूस हो सके। मतलब इसमें रिडक्शन के लिए इसको जो ऊर्जा चाहिए होगी वो एटीपी से मिलेगी। यही इसका सबसे बड़ा रोल होता है इस आयरन प्रोटीन का। अब ये जो रिड्यूस फॉर्म में आयरन प्रोटीन है ये वापस क्या होगा, ऑक्सीडाइज होगा और ये अपने इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देगा। ये इलेक्ट्रॉन जो है मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन जो था वो जो ऑक्सीडाइज स्टेट में था, ये अब इस इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके ये रिड्यूस हो जाएगा, अपचयित हो जाएगा। और अंतिम चरण, तीसरे चरण में जैसे मैंने बताया था कि ये जो रिड्यूस मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन है ये अपने ये वापस ऑक्सीडाइज स्टेट में आएगा अपने इलेक्ट्रॉन को त्याग करके, और ये इलेक्ट्रॉन जो मोलिकुलर नाइट्रोजन थी उसके द्वारा ग्रहण किए जाते हैं और ये नाइट्रोजन इसको ग्रहण करके हाइड्रोजन से क्रिया करके अमोनिया का निर्माण करती है। तो ये प्रक्रिया इसके अंदर नाइट्रोजनस एंजाइम कॉम्प्लेक्स के अंदर होती है, जिसकी वजह से जो मोलिकुलर नाइट्रोजन है उसका फिक्सेशन इस तरह किया जाता है। कुल मिलाकर के ये है कि नाइट्रोजन को फिक्स करने के लिए जो एनर्जी मिल रही है या जो इलेक्ट्रॉन्स मिल रहे हैं या जो प्रोटॉन्स मिल रहे हैं वो कहाँ से आ रहे हैं, अल्टीमेटली फेरेडॉक्सिन से आ रहे हैं। लेकिन इन फेरेडॉक्सिन के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनका ये सीधा उपयोग नहीं कर सकता, इसके लिए इसको आयरन प्रोटीन की आवश्यकता होती है और ये आयरन प्रोटीन ही है जो एटीपी से एक्टिवेट होकर के एटीपी से ऊर्जा प्राप्त करके 16 एटीपी ऊर्जा इसको चाहिए होती है, जिससे ये एक अणु या दो अणु अमोनिया के निर्मित कर सकता है इसके अंदर। इसी को मैं आप ये देखिए, ये बिल्कुल सिंपल इसके केमिकल उसमें है, फॉर्म में। तो ये फेरेडॉक्सिन है, रिड्यूस फॉर्म में है, यहाँ से ये इसका ऑक्सीडेशन हुआ, इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स इसमें से रिमूव हुए, और ये इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन्स जो है मैग्नीशियम और एटीपी की प्रेजेंस के अंदर ये जो आयरन प्रोटीन है इस आयरन प्रोटीन को मिले, तो आयरन प्रोटीन जो ऑक्सीडाइज फॉर्म ये ऑक्सीकृत अवस्था में था, अब ये अपचयित अवस्था में आ गया है इलेक्ट्रॉन लेकर के, और कुछ समय बाद ये अपने इलेक्ट्रॉन्स जो है वापस त्याग देगा, जिस इलेक्ट्रॉन को मोलिब्डो फेरो, फेरो प्रोटीन जो है, फेरेडॉक्सिन प्रोटीन जो है ये ग्रहण करके और अपचयित हो जाता है। ये फिर इसके बाद में फिर ऑक्सीकृत होगा और ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को फ्री नाइट्रोजन को देगा, जो फ्री नाइट्रोजन है इन इलेक्ट्रॉन को लेकर के और हाइड्रोजन से क्रिया करके ये अमोनिया का निर्माण करते हैं। इस तरह से ये क्रिया चलती रहती है और ये जो निर्मुक्त हाइड्रोजन है ये वापस हाइड्रोजनेज एंजाइम की द्वारा फेरेडॉक्सिन को अपचयित करने में काम में आती है।
ये देखिए, ये इसी तरह से जैसे मैंने आपको बताया था कि नाइट्रोजनस एंजाइम के अंदर मोलिकुलर नाइट्रोजन को अमोनिया, एक मोलिकुलर नाइट्रोजन को दो अमोनिया के अणु में बदलने के लिए आठ प्रोटॉन आठ इलेक्ट्रॉन की जरूरत होती है और सोलह एटीपी ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिससे, और ये देखो ये मोलिब्डो फेरेडॉक्सिन कोफैक्टर जो है उसकी संरचना है ये इस तरह से, जिसमें चार सब यूनिट्स मैंने आपको बताई थी और एक जो दो सब यूनिट्स इसकी आयरन प्रोटीन की होती हैं वही इस एटीपी को पकड़ने का काम करती हैं। ये देखिए किस तरह से, सबसे पहले मैंने बताया था आपको कि ये जो नाइट्रोजन है, मोलिकुलर नाइट्रोजन, इसका रिडक्शन होता है किसके अंदर होगा, डाइमाइन में होगा, फिर इसका रिडक्शन दो हाइड्रोजन से फिर होगा हाइड्रोजन में होगा, और हाइड्रोजन से फिर रिडक्शन होने के बाद में ये अमोनिया के मॉलिक्यूल, दो अमोनिया के मॉलिक्यूल इसमें बनेंगे। और ये देखिए अब इसके अंदर आ, ये इसी में यही बताया गया है कि जो नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए जो एटीपी और NADPH2 है, एटीपी और NADPH2 का जो निर्माण है, ये बैक्टीरियोइड्स जो है जिसके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन हो रहा है, बैक्टीरियोइड्स के उसमें क्रेब्स साइकिल से उनको मिलते हैं। उसके अंदर जो क्रेब्स साइकिल चलती है बैक्टीरियोइड्स के अंदर, जीवाणु सम जो मैंने बताया था, बैक्टीरियोइड्स बन, बनते हैं अपने रूट नोड्यूल्स के अंदर, उसमें जो क्रेब्स साइकिल है उससे ये NADPH2 और एटीपी अणु बनते हैं, जिसका उपयोग इस नाइट मोलिकुलर नाइट्रोजन के अपचयन में या रिडक्शन में काम आता है, और जिससे ये हाइड्रोजन मोलिकुलर नाइट्रोजन से जुड़ करके अमोनिया का निर्माण करती है, और इस अमोनिया से आगे विभिन्न प्रकार के अमीन अम्लों का निर्माण किया जाता है। तो ये जो ऑक्सीजन है, देखिए ये परपोषी पादप कोशिका जो साइटोप्लाज्म है, होस्ट, होस्ट का मतलब लेग्यूम जो रूट नोड्यूल की कॉर्टिकल सेल्स थी उसके अंदर जो ऑक्सीजन थी, उस ऑक्सीजन को ये लेग हीमोग्लोबिन पकड़ लेता है, नाइट्रोजन एंजाइम तक नहीं जाने देता, और इस ऑक्सीजन का ये लेग हीमोग्लोबिन उपयोग करके इसमें एटीपी और NADPH2 के निर्माण में सहायता प्रदान करता है। ये राइजोबियम जीवाणु के द्वारा होने वाली प्रक्रिया है। और क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि नाइट्रोजनेज एंजाइम जो है सिर्फ प्रोकैरियोट्स में या बैक्टीरियोइड्स में या साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर ही होता है, इसलिए ये इन्हीं में ये क्षमता होती है कि ये वायुमंडल की जो गैस अवस्था में नाइट्रोजन है उसको ये अमोनिया या अमीनो अम्ल या नाइट्रेट्स उसमें ठोस अवस्था के अंदर उसको कन्वर्ट कर सकते हैं, मतलब उसको जटिल अवस्था के अंदर उसको बना सकते हैं, जबकि ये हायर प्लांट्स के अंदर या एंजियोस्पर्म के प्लांट्स के अंदर ये कैपेबिलिटीज नहीं होती है। ये इस तरह से इसकी मैकेनिज्म है। इसमें यदि आपके किसी तरह की कोई डाउट है या किसी तरह का कोई आपको कंफ्यूजन है तो आप इसमें मुझे कॉल करके या व्हाट्सएप पर मेरे को आप इसकी क्वेरी कर सकते हैं और मैं इसका आपकी हर तरह की शंका को दूर करने का या उसका निवारण करने का प्रयास करूँगा। Thank you, take care.